नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel FLAMETARGET में आपका स्वागत है। कृपया जो लोग नए हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा आने वाला हर video का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कोशिका यानी cell, जो cell होती है वो क्या होती है, ठीक है, कोशिका क्या होती है। तो देखिए, जो कोशिका होती है वो जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कहलाती है। यानी जो सेल्स होती है वो जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक जो है इकाई कहलाती है। सभी जीवधारियों का शरीर बहुत से छोटे-छोटे कोष्ठों का बना होता है। यानी जितने भी जीवधारी होते हैं उनका शरीर बहुत से छोटे-छोटे कोष्ठों का बना होता है। इन कोष्ठों को क्या कहते हैं? इन कोष्ठों को जो है cell कहते हैं। यानी अब दोस्तों जीवधारी जो होते हैं वो पेड़ पौधे भी हो सकते हैं और जंतु भी हो सकते हैं। तो कुछ जो जीवधारी होते हैं उनका शरीर बहुत छोटे-छोटे कोष्ठों का बना होता है, जिसको क्या कहते हैं? जिसको cell कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब cell के बारे में एक क्वेश्चन दोस्तों बार-बार जो पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि प्रत्येक जीवधारी की सूक्ष्मतम संरचनात्मक इकाई क्या है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए रहते हैं, चार ऑप्शन दिए रहते हैं, जैसे कोशिका हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, राइबोसोम हो गया, केंद्रक हो गया। तो इसका जो क्वेश्चन है कि प्रत्येक जीवधारी की सूक्ष्मतम संरचनात्मक इकाई क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा cell, यानी यही कोशिका होती है। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए कि कोशिका शब्द की उत्पत्ति, ठीक है, यानी जो कोशिका शब्द है उसकी उत्पत्ति कब हुई, कैसे हुई। ठीक है, तो कोशिका शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा, ठीक है, लैटिन भाषा के सेल्यूला शब्द से हुई, जिसका अर्थ है एक कोष्ठ या एक कोठरी, मतलब या एक कोष्ठ होता है या फिर एक कोठरी होती है। ठीक है दोस्तों, आगे है कि कोशिका की खोज किसने की थी। तो यानी कोशिका की जो खोज हुआ था वो इंग्लैंड के वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सन 1665 ईस्वी में कार्क की पतली काट का सूक्ष्मदर्शी द्वारा अध्ययन करके सर्वप्रथम कोशिका का वर्णन किया। यानी जो कार्क होता है, बोतल में लगी कार्क होता है, उसका उन्होंने अध्ययन किया था, तो उन्होंने सर्वप्रथम जो है कोशिका का वर्णन किया। ठीक है, रॉबर्ट फिर एक वैज्ञानिक है वो आए, वो रॉबर्ट हुक ने वास्तव में कार्क की मृत कोशिकाओं का अध्ययन किया। इन्होंने जो है देखा कि कार्क की जो है मृत कोशिका होती है, उनमें इन्होंने अध्ययन किया। ये चारों ओर से मोटी दीवारों से घिरे रिक्त स्थान थे। ठीक है, मतलब ये जो चारों ओर उसकी मोटी दीवार थी उससे ये घिरे रिक्त स्थान में इन्होंने कोशिका को देखा। ठीक है दोस्तों, तो एक क्वेश्चन और इसमें आता है कि कोशिका का आविष्कार किसने किया था। तो कोशिका का आविष्कार चार ऑप्शन दिए हैं, रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट टेलर ने और कार्ल लिने ने। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका का आविष्कार किया था। ठीक है दोस्तों, चलिए एंटोनी वॉन लीवेनहाक एक वैज्ञानिक है, एंटोनी वॉन लीवेनहाक। तो लीवेनहाक ने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में एक कोशिकीय पादपों, जंतुओं, जीवाणुओं, डायटम या फिर रुधिर कोशिकाओं तथा शुक्राणुओं का सूक्ष्मदर्शी द्वारा इन्होंने अध्ययन किया था। यानी जो सूक्ष्मदर्शी होता है उसके द्वारा इन्होंने जो पादप जंतु है, जंतु जीवाणु हो गए, डायटम हो गए या फिर रुधिर कोशिका अथवा शुक्राणु में इन्होंने जो है सूक्ष्मदर्शी द्वारा उसका अध्ययन किया। फिर लीवेनहाक ने उन्नत प्रकार की सूक्ष्मदर्शी द्वारा पहली बार बैक्टीरिया के रूप में मुक्त कोशिका, ठीक है, मुक्त कोशिका की खोज की थी। उसके बाद एक वैज्ञानिक है मार्सिलो मैलपीघी ने नेहमिया ग्रोथ चित्र में अनेक पादपों का वर्णन किया। यानी एक प्लांट था जो है मैलपीघी और नेहलिया वैज्ञानिक ने जो है ग्रोथ चित्र में इसका जो है अनेक पादपों में इसका अध्ययन किया था। ठीक है दोस्तों, आगे आइए अब देखेंगे कि कोशिका का आकार यानी साइज ऑफ cell कैसा होता है। तो अधिकांश कोशिकाओं का व्यास जो होता है वो 0.1 माइक्रोन से 20 माइक्रोन के बीच, यानी 0.1 माइक्रोन से लेकर ये 20 माइक्रोन के बीच होता है। लेकिन अधिकांश कोशिकाओं में होता है दोस्तों। माइकोप्लाज्मा जो होता है वो कुछ माइकोप्लाज्मा होते हैं जैसे लैडल वाई हो गया नामक कोशिकाएं सबसे छोटी कोशिकाएं होती है, यानी संसार की सबसे छोटी कोशिकाएं जो होती है दोस्तों ये जो है माइकोप्लाज्मा होती है। ठीक है, माइकोप्लाज्मा होती है। इसे क्या कहते हैं? इसे प्लूरोन्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म, यानी इसका जो अगर शॉर्ट फॉर्म कहें तो पीपीएलओ नाम से भी इसको जाना जाता है या प्लूरोन्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म कहा जाता है, जो सबसे छोटी ज्ञात कोशिकाओं के रूप में होता है। ठीक है, ये सबसे छोटी ज्ञात कोशिका कहलाती है। ठीक है दोस्तों, आगे जो है, है कि प्लूरोन्यूमोनिया का जो व्यास होता है वो 0.1 माइक्रोन से 0.3 माइक्रोन तक होता है। कितना? 0.1 माइक्रोन से 0.3 माइक्रोन तक इसका जो व्यास होता है ये पीपीएलओ का व्यास होता है। जबकि सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, यानी जो सबसे बड़ी कोशिका संसार की होती है वो शुतुरमुर्ग का अंडा भी होता है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है दोस्तों, तो इसको आप लोग याद रखना। जिसका व्यास 135 मिलीमीटर से 170 मिलीमीटर तक होता है। ठीक है, 135 मिलीमीटर से लेकर 170 मिलीमीटर तक होता है। ठीक है दोस्तों, आइए अब देखेंगे कि कोशिका की आकृति क्या है, यानी कोशिका जो होती है उसकी आकृति यानी शेप ऑफ cell, ये कैसी होती है कोशिका। तो जो कोशिकाएं होती हैं ये गोलाकार या फिर वृत्ताकार, अंडाकार, लंबाकार, घनाकार, बेलनाकार, नालाकार, बहुभुजाकार, चपटी तथा ये तस्तरी नुमा। ठीक है दोस्तों, ये तस्तरी नुमा भी आकृति की होती हैं। ठीक है, यानी अलग-अलग इसकी साइज भी होती है। ठीक है, चलिए कोशिकाओं की संख्या, अब इसके नंबर के बारे में देखेंगे को, कोशिका की संख्या क्या होती है। ठीक है, नंबर ऑफ cell, तो कोई भी जीव या तो एक कोशिकीय होता है या फिर बहुकोशिकीय, चाहे जो भी जीव हैं या एक कोशिकीय होंगे यानी यूनिसेल्युलर होंगे अथवा मल्टी सेल्युलर भी होंगे। तो जो जीव एक कोशिकीय होता है यानी जो जीव एक कोशिकीय होता है उसका शरीर केवल एक ही कोशिका का बना होता है, ठीक है, उसका शरीर केवल एक ही कोशिका का बना होता है। और जो जीव बहुकोशिकीय होते हैं उसका शरीर असंख्य कोशिकाओं का बना होता है, यानी जो जीव बहुकोशिकीय होंगे वो असंख्य कोशिकाओं के बने होंगे। तो बहुकोशिकीय जीवों, जो बहुकोशिकीय जीव हैं, ठीक है, वो अन्य कोशिकाओं पर यानी उसके आकार पर निर्भर करती हैं। जबकि बहुकोशिकीय जीव में कौन-कौन से आते हैं, तो ये जब बहुकोशिकीय जीव जो होते हैं इसमें बड़े-बड़े पेड़ पौधे, मानव, ये सब जितने भी चीज़ें आती हैं ये बहुकोशिकीय जीव होते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे इसके, इसमें पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्या-क्या होते हैं। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जैसे पहला क्वेश्चन है कि जीवों की सबसे छोटी इकाई क्या है। तो दोस्तों जीवों की जो सबसे छोटी इकाई होती है वो आप लोग को पहले भी बता चुके हैं कि ये कोशिका होती है, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि कोशिका शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई थी, तो ये लैटिन भाषा के शब्द से हुई थी, ठीक है दोस्तों, अभी अभी बताया गया कि ये लैटिन भाषा के शब्द से हुई थी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन इसमें जो आता है कि कोशिका की खोज किसने और कब की थी, तो ये भी क्वेश्चन अभी बताया गया कि रॉबर्ट हुक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्टीरिया के रूप में फ्री cell यानी मुक्त कोशिका की खोज किसने की थी, तो इसकी खोज जो है एंटोनी वॉन लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक जो हैं उन्होंने इसकी खोज की थी। फिर अगला क्वेश्चन आता है कि कोशिकाओं का आकार कितना होता है, ये भी दोस्तों अभी क्वेश्चन बताया, तो 0.1 माइक्रॉन से 20 माइक्रॉन, 0.1 माइक्रॉन से 20 माइक्रॉन तक इसका आकार होता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है। तो सबसे बड़ी कोशिका दोस्तों आप लोग विशेष ध्यान देना कि सबसे बड़ी जो कोशिका होती है संसार की वो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, ठीक है, शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आता है, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ये चाहे कंपटीशन एग्जाम हो चाहे जिसने भी एग्जाम हो, लेकिन ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो सबसे छोटी, संसार की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो माइकोप्लाज्मा होती है, ठीक है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसलिए आपको ये भी याद रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर video पसंद आई हो तो एक लाइक और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है दोस्तों। ऐसी लगातार video आपको मिलती रहेगी, तब तक के लिए धन्यवाद।